नमस्ते, आप सभी का स्वागत है SunnyKaZayka में। आज हम ऐसा Halwa बनाएंगे जो कि हमारे यूजुअल बादाम, रवा, आटा या ड्राई फ्रूट से बना बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि वो हमारे फेवरेट मटर से बना है। और यह मेरा आपसे वादा है कि अगर आप एक बार खाएंगे तो इसका स्वाद आप कभी भी नहीं भूल पाएंगे। अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करें और हमारे चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब करें। तो चलिए बनाते हैं MatarKaHalwa. ये देखिए, हमने फ्रेश मटर ली है, आधा किलो ली है। जैसे कि अभी मटर की सीज़न है तो हमने फ्रेश ही मटर ली है। अब इसको हम मिक्सर जार में ग्राइंड करेंगे। तो ये आधा किलो को हम एक साथ ग्राइंड नहीं करेंगे, इसको हम दो बार आधा आधा करके ग्राइंड करेंगे। और याद रहे, इसमें हमको पानी कुछ भी नहीं मिलाना है, सिर्फ मटर को ही ग्राइंड करना है। तो अब ये देखिए, हमने दो बार इसको ग्राइंड कर लिया है। अब इसको हमने एक बोल में निकाल लिया है। अब चलिए इसको हम टेस्ट करते हैं चम्मच से। ये देखिए, बहुत ही स्मूथ पेस्ट बन के आया है, इसमें मटर के दाने बिल्कुल भी नहीं हैं। अब हम एक पैन लेंगे, पैन में हम तीन चम्मच घी डालेंगे हम। और अब ये जो पेस्ट हमने बनाया है मटर का, वो घी में हम डाल देंगे। और हम जो फ्लेम है, हम मीडियम फ्लेम ही थ्रू आउट रखेंगे इसको। अब इसको हम अच्छे से घी में मिक्स कर लेंगे। अब इसको हम सेकेंगे। इसको हम तब तक सेकेंगे जब तक मटर की नमी ख़त्म नहीं हो जाए और इसमें सिकने की खुशबू नहीं आए। तो इस तरह हमको बराबर इसको हिलाते रहना है। दोस्तों, इसका जो MatarKaHalwa का जो टेस्ट है वो गजब का ही होता है। आप इसे ज़रूर एक बार बनाएं। तब इसको हम कंटिन्यूस इसको हिलाते रहना है हमें इस तरह से। ये देखिए, ये धीरे धीरे जैसे सिकता जाएगा वैसे वैसे ये टाइट भी होते जाएगा। ये देखिए इस तरह से। अब इसमें हम एक चम्मच घी और डाल देंगे ताकि ये वापस थोड़ा सा लूज़ हो जाए और वापस अच्छे से सिक जाए। तो ये देखिए, इस तरह से हम वापस इसको हिलाते हुए, ये देखिए अब काफ़ी टाइट हो गया है, सिकने की खुशबू भी आ रही है। ये लगभग हमारा ये सिक चुका है। अब चलिए इसमें हम दूध डालेंगे। हम दूध डेढ़ कप दूध डालेंगे इसमें, वो भी फुल क्रीम दूध डालेंगे। अब इसको हम अच्छे से हिलाएंगे। इसमें जो लम्स है उसको हम तोड़ते हुए, ब्रेक करते हुए इसको हम चलाते जाएंगे। ये देखिए, इस तरह से हम हिलाते रहेंगे इसके तो इसके लम्स भी ख़त्म हो जाएंगे। और इस तरह अब इसमें देखिए हम फ्रेश मलाई है वो डालेंगे हम आधा कटोरी। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास में है तो डालें या नहीं है तो नहीं डालें, कोई ज़रूरी नहीं है। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसको हम चलाते रहेंगे मीडियम फ्लेम में, तब तक हिलाते रहेंगे जब तक ये हमारा दूध जो है मटर उसको पूरा एब्जॉर्ब ना कर ले। अब देखिए इस तरह से चला चलाते रहेंगे हम, इसको हिलाते रहेंगे। अब ये देखिए, अब इसमें हम डालेंगे मिल्क मेड। ये हमने सवा तीन सौ एम एल लिया है कंडेंस मिल्क। अब इसको हम इसमें डाल देंगे। अगर आपके पास में कंडेंस मिल्क नहीं है तो कोई घबराने की बात नहीं है, आप इसमें सिर्फ शक्कर मिला दीजिए। दूध हमने जो डेढ़ कप लिया था उसकी जगह हम दो कप यूज़ कर लेंगे। अब इस तरह से अब देखिए हम इसको हिलाते रहेंगे। अब ये देखिए घी छोड़ने लग गया है, स्पैचुला पे भी नहीं चिपक रहा है, यानी हमारा Halwa जो है वो ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। ये देखिए चिकनाहट ऊपर से नज़र आ रही है, इसका मतलब हमारा Halwa रेडी है। अब चलिए अब इसमें हम चॉप्ड आलमंड से जो है वो हम इसमें डाल देंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से हम मिक्स कर लेंगे। हमारा Halwa जो है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है। ये देखिए, तो ये देखिए हमारा MatarKaHalwa बिल्कुल रेडी है, जो कि पिस्ते का हलवे को भी बीट कर देगा। तो आप इसे ज़रूर बनाएं, अपने परिवार के साथ में इसे एंजॉय करें। अब जल्द ही मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ।